Hello everyone, welcome back to my channel KIDSLEARNINGFUN. आज हम डिस्कस करने वाले हैं बच्चों Maths Worksheet of class 1st। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो Class 1st के Maths Worksheet में हम लोगों ने जो फर्स्ट क्वेश्चन लिया है वो है हमारा यहाँ पे fill in the blanks. So इसके अंदर हमें बच्चों क्या देखना है कि हमें कुछ ब्लैंक्स दिए गए हैं and according to the questions हमें उनको फिलअप करना है। सो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पे दिया गया है 21 प्लस 4। सो 21 में हमें 4 नंबर ऐड करना है। सो जो वंस की प्लेस पे है उसको हम वंस की प्लेस के साथ ऐड करेंगे। सो 4 प्लस 1 इक्वल्स टू 5 एंड 2 यहाँ पे सेम आ जाएगा। तो आंसर हुआ हमारा यहाँ पे 25। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 72 माइनस 2। सो अगेन हमें वंस की प्लेस में से वंस की प्लेस को माइनस करना है। सो 2 माइनस 2 इक्वल्स टू 0 एंड 7 हमारा यहाँ पे सेम आ जाएगा because हमने उसमें से कोई माइनस नहीं किया है, कोई कैरी नहीं लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे डैश कम्स बिटवीन 48 एंड 50, यानी कि 48 और 50 के बिटवीन में जो नंबर आता है वो हमारा यहाँ पे लिखा जाएगा और वही हमारा आंसर होगा। सो 48 के बाद आता है बच्चों 49 एंड 50 यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन है। सो आंसर हुआ हमारा यहाँ पे 49। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1 tens and 3 ones. So 1 tens है यानी कि टेंस की प्लेस पे आ गया 1 एंड 3 आया हमारा वंस की प्लेस पे। सो आंसर आ गया हमारा यहाँ पे 1 3 13। Next question, the number of time R comes in sparrow is. So question के अंदर पूछा गया है कि स्पैरो जो यहाँ पे लिखा हुआ है यानी कि स्पैरो की जो स्पेलिंग है उसमें आर कितनी टाइम्स आया है यानी कि कितनी बार आया है। सो चलिए देख लेते हैं। S P A R R O W, it means 2 time आया है तो हमें यहाँ पे लिखना है नंबर 2। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राइट the product. इस क्वेश्चन से रिलेटेड आपको बच्चों टेबल आने बहुत ज़रूरी हैं। सो टेबल आप लोगों को याद करने हैं। सो चलिए देखते हैं। ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी। सो आंसर हो गया हमारा यहाँ पे 60। Next question, write in words. So इस क्वेश्चन के अंदर हमें लिखना है नंबर नेम। सो यहाँ पे दिया गया है 68। सो चलिए फटाफट से लिख लेते हैं 68। Next question, write in expanded form. So expanded form में लिखेंगे 442 को हमें किस तरीके से लिखना है? 4 को लिखेंगे हम 100 प्लेस पे है तो यहाँ आएगा 400। नेक्स्ट नंबर है 4 और ये है हमारा टेंस की प्लेस पे। चलिए यहाँ लिख लेते हैं इसको इजी करने के लिए। 400 प्लेस पे, टेंस प्लेस पे है 4 एंड 2 है हमारा वंस प्लेस पे। सो 100 प्लेस पे जो 4 था वहां लिख लिया हमने 400। 4 हमारा टेंथ प्लेस पे है तो 40 एंड 2 है हमारा वंस प्लेस पे तो यहाँ पे हम लिखेंगे 2। सो 440 plus 2 equals to 442। Next question है हमारा यहाँ पे सर्कल द नंबर स्मॉलर, यानी कि यहाँ पे जो हमें नंबर्स दिए गए हैं इनके अंदर हमारे जो सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है उस पे हमें बच्चों से सर्कल करवाना है। तो चलिए फर्स्ट नंबर पे देखते हैं 22, 26 एंड 21। इसको चेक करने के लिए बच्चों को आप बताइए कि जो काउंटिंग में सबसे पहले नंबर आता है वो हमारा स्मॉलेस्ट नंबर होगा। तो यहाँ पे है 1, यहाँ पे है 6 एंड यहाँ पे है 2। It means 1 is the smallest number. So answer आ गया हमारा 21। इसके बाद है 46, 41 and 43। So 1 is the smallest number. So again हमारा 41 is the smallest number in this row. Third number पे दिया गया है 94, 90, 96। सो 0 नंबर हमारा सबसे छोटा है तो हमारा आंसर हो गया 90, 100, 99 एंड 93। सो आंसर है हमारा यहाँ पे 93, बिकॉज 100 में 3 डिजिट नंबर आ गए हैं तो हम जो 2 डिजिट वाले नंबर है उसमें सर्च करेंगे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे सर्कल दी लार्जर नंबर। इससे पहले हमने स्मॉलर नंबर को सर्च किया था और इस वाले क्वेश्चन के अंदर हमें लार्जर नंबर को सर्च करके सर्कल करना है। सो फर्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है 12, 9, 15। सो यहाँ पे 1 डिजिट नंबर है and these are 2 digit numbers, तो हम इनमें से चेक करेंगे। 2 जो है वो स्मॉलर नंबर है एंड 5 जो है वो ग्रेटर नंबर है। सो यहाँ पे हम सर्कल करेंगे बिकॉज हमारा लार्जर नंबर जो है वो है 15। नेक्स्ट क्वेश्चन है 54, 51, 49। सो हमारा लार्जर नंबर है 54, 62, 65, 60। So 65 is the larger number. 81, 82, 85। 1 smaller number है, उससे बड़ा नंबर 2 है एंड उससे बड़ा नंबर 5 है, तो 85 हमारा लार्जर नंबर है। सो इसी प्रकार से smaller number and larger number की वर्कशीट आप घर पे बना के बच्चों को दे सकते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, which number is not in the table of nine, circle the number. यहाँ पे नाइन का टेबल हमें दिया गया है और नाइन की टेबल को पढ़ते हुए हमें सर्च करना है कि कौन सा नंबर यहाँ पे गलत लिखा गया है। तो चलिए इसको रीड करते हैं। नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन थ्री ज़ा कितना होता है बच्चों ट्वेंटी सेवन, और यहाँ क्या लिखा है ट्वेंटी सिक्स। सो ये गलत है। नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर। सो यहाँ पे अगेन गलत नंबर है। नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, नाइन नाइन ज़ा एटी वन एंड नाइन टेन ज़ा नाइन्टी। सो बाकी का टेबल जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन ट्वेंटी सिक्स एंड फिफ्टी फाइव जो है वो गलत है। तो यहाँ पे आएगा ट्वेंटी सेवन एंड यहाँ पे आएगा फिफ्टी फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है fill in the missing numbers in backward counting. इस वर्कशीट के थ्रू आप बच्चों की बैकवर्ड काउंटिंग की प्रैक्टिस घर पे करवाइए। तो यहाँ पे हमें नंबर दिया गया है ट्वेंटी नाइन एंड ट्वेंटी नाइन से पहले यानी कि बैकवर्ड नंबर आता है twenty eight, twenty seven, twenty six, twenty five and twenty four. Next number दिया गया है हमें यहाँ पे फोर्टी टू। सो चलिए बैकवर्ड काउंटिंग लिखना है forty one, forty, thirty nine, thirty eight and thirty seven. Next number दिया गया है सिक्सटी फाइव। सो हमें लिखना है बैकवर्ड काउंटिंग sixty four, sixty three, sixty two, sixty one and sixty. इसी प्रकार से बाकी की बैकवर्ड काउंटिंग भी आप यहाँ पे मिसिंग नंबर्स जो दिए गए हैं उनको फिलअप करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच दी फॉलोइंग। सो यहाँ पे हमें three tens, two ones, twenty one, twenty plus one इस तरीके से दिया गया है। तो यहाँ पे दिया गया है three tens two ones, it means thirty two. So हमें इसको थर्टी टू से मैच करना है। Four tens four ones forty four, so forty four है हमारा यहाँ पे। देन आ गया हमारा six tens three one sixty three, so sixty three है बच्चों नीचे, तो इसको इसके साथ मैच कर देंगे। Two tens one ones twenty one, so twenty one है हमारा अपर साइड में। Five tens and two one, so it means fifty two. तो यहाँ हमने इनको इनके साथ मैच कर दिया है और इसके बाद हमें इनको इनके साथ मैच करना है। तो ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन क्या बना, ट्वेंटी प्लस वन, सो यहाँ पे ये लिखा हुआ है तो इसके साथ मैच करेंगे। यहाँ पे है फिफ्टी टू, फिफ्टी टू है फिफ्टी प्लस टू, सो इसको इसके साथ मैच करेंगे। चलिए इसका जो है वो हम कलर चेंज कर लेते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा अच्छे से दिखाई देगा। सो, यहाँ पे हमने इसके साथ मैच किया। Then है हमारा थर्टी टू, थर्टी टू है थर्टी प्लस टू, तो ये इसके साथ मैच हो गया। Forty four, forty plus four, so ये जाएगा ऊपर एंड सिक्सटी थ्री, तो ये है सिक्सटी प्लस थ्री। सो इस प्रकार से इस वर्कशीट को भी आप घर पे शेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे fill in the missing tens and ones in the boxes. तो यहाँ पे जैसे दिया गया है फोर्टी टू, सो यहाँ पे है टेन का कॉलम और यहाँ पे है वंस का कॉलम, तो इसको हमें करेक्ट करना है। फोर्टी है हमारा टेंस की प्लेस पे है तो यहाँ पे आएगा फोर एंड टू है हमारा वंस की प्लेस पे। नेक्स्ट है सेवेंटी एट, टेंस की प्लेस पे है सेवन नंबर एंड वंस की प्लेस पे है एट नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है ninety four, nine tens four ones, fifty six, five tens and six ones. So आज बच्चों हमने डिस्कस किया है class 1st Maths Worksheet. I hope ये वर्कशीट आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। एंड वीडियो अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल नोटिफिकेशन पे जाकर के अगर आप ऑल पे क्लिक कर देंगे तो आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएंगे। Thank you.